Dear student jii, हमारे पास एक अभिनव नाम का Dear student jii है, उसी ने क्वेश्चन पूछे हैं। क्वेश्चन यहाँ पे ट्वेल्थ मैथमेटिक्स से एनसीईआरटी बुक जो होते हैं उसका exercise 5.5 से question number 10 है। क्वेश्चन है इसका derivative of x to the power x into cos x plus x square plus one upon x square minus one, इसका डेरिवेटिव करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले ना हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आपके आपके स्क्रीन पे part 1 video, part 2 video, part 3 video and part 4 video आते होंगे। तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, बारी बारी से part 1, part 2, part 3 and part 4 video देखिए, देन इस वीडियो को देखिए। ऐसा करने पर आपको अच्छे से समझ आएंगे ये वाले क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम इसको लेट करेंगे, देखिएगा बहुत इजी लगने लगेंगे आपको अब। तो यहाँ पे हमने लेट किया y से, ठीक है, y से एज्यूम करेंगे। क्वेश्चन है x to the power x into cos x plus x square plus one upon me x square minus one. देखिए बहुत इजी आपको लगने लगेंगे इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन, बस आप देखते जाइए। तो हम क्या करेंगे, इसको y एज्यूम करेंगे, लाइक सपोज करेंगे y लेट करेंगे, सॉरी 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 y तो इसको हमने लेट कर लिया, इस पूरे सिस्टम को यहाँ से यहाँ इस मॉडल को y हमने लेट कर लिया, तो इसको हमको y लेट नहीं करना होंगे, मतलब कुछ लेट कर सकते हैं y को छोड़ के, तो हम u लेट कर लेते हैं एंड इसको भी मान लेते हैं, ओके ना। तो लाइक हमने u इसको मान लेते हैं। तो यहाँ पे आप मैथमेटिक्स रूल्स के अनुसार आप ऐसे लिखें तो मेरे ख्याल से बेटर होंगे, अब बेटर से बेस्ट हो जाएंगे। Y इक्वल टू यहाँ पे u प्लस v, इसको हम u मान लिया, ये प्लस है तो प्लस, इसको हम v मान लिया। आप मैथमेटिक्स रूल्स के अनुसार यहाँ पे लिखिए, जहाँ पर, जहाँ पर u इक्वल टू ये वाला मॉडल है x to the power x into cos x and लिखिए v इक्वल टू ये वाला मॉडल है, यहाँ पे लिखिए x square plus one upon me x square minus one. Clear ना। हमको क्या करना है भैया, डिफ्रेंशिएट करना है, लगाओ बहुत सारे डिफ्रेंशिएट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मिलेंगे, d ओवर डी एक्स, यहाँ पे क्या y है तो y equal to d over d x, यहाँ पे क्या u प्लस v। ऐसे हमने क्या किया, बहुत सारे डिफ्रेंशिएट लगा लिया, क्लियर ना। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, लाइक इसको लिख सकते हैं d y over d x equal to, इसको भी हम दोनों इसमें भी डिफ्रेंशिएट इसमें भी लगाएंगे, बिकॉज ये फार्मूले भी होते हैं। आप यूं ऐसे भी कह सकते हो कि d ओवर डी एक्स, यहाँ पे u, यहाँ पे plus d over d x, यहाँ पे v। लाइक इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि d u upon me d x plus d v upon d x, clear ना। लाइक इसको ऐसे भी अब आप कह सकते हो d y over d x equal to d u over d x plus d v upon d x. तो इसको हम इक्वेशन 1 मान लेंगे। देखिए हम एक्सप्लेनेशन करते हैं ना, तो इसीलिए मेरा जो है वीडियो भी लॉन्ग होते हैं, क्वेश्चन भी लॉन्ग हो जाते हैं, ठीक है। आप सॉल्व करेंगे ना तो आप शॉर्ट में भी कर सकते हो, इतना ये सब करना कोई ज़रूरी नहीं था, ठीक है। आप एक दो स्टेप में यहाँ तक पहुँच सकते हो।
तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएंगे कब, जबकि यहाँ पे d u over d x find out करेंगे and d v over d x create करेंगे, आई मीन इस फाइंड आउट करेंगे। फाइंड आउट कहाँ से करेंगे, तो देखिए क्वेश्चन को समझिए, d y over d x इतना तो हमको चाहिए ही। अब हमको क्या चाहिए, यू, ये जो यू है इसका डिफ्रेंशिएट हुआ है, यू में हम लगाए हैं, देखिए यू में लगाए हैं d over d x, v में लगाए हैं d over d x, इसका मतलब क्या होता है भैया, डिफ्रेंशिएट होता है, डेरिवेटिव को हम डिनोट करते हैं, आई मीन रिप्रेजेंट करते हैं। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये हुआ कि यू का अब हम डेरिवेटिव करेंगे। यू कहाँ है भैया, आप देख सकते हो यू यही है, यही है यू, इसी को हमने यू माने हैं। तो इसका हम डिफ्रेंशिएट करेंगे एंड इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, दोनों का डिफ्रेंशिएट करने पर जो रिजल्ट आएंगे, आप समझ रहे हैं ना, दोनों का डिफ्रेंशिएट करने पर जो रिजल्ट आएंगे वो रिजल्ट आई मीन वो आंसर हम यहाँ पे रख देंगे, पुट कर देंगे, देन वो फाइनल रिजल्ट। तो आइए, आई थिंक आप अपने नोटबुक में नोट कर लें तो बेटर होंगे। यहाँ से लीजिए आप नोट कर लीजिए, बिकॉज इक्वेशन 1 की हमें ज़रूरत है, समी-, समीकरण 1 की हमें ज़रूरत पड़ेंगे। तो आप यहाँ तक नोट कीजिए, हम मिटाने वाले हैं बिकॉज मेरे में स्पेस फुल हो चुके हैं। तो आइए सीखिए, हमारा मिशन क्या है, हमारा टारगेट है d u upon d x निकालना and d v upon d x निकालना, इन दोनों का मान निकालना। कैसे निकालेंगे, तो you equal to क्या है, जो है इसको लिख दीजिए, you equal to ये है, v equal to ये है, तो you equal to हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे नाउ, यहाँ पे now, okay. U equal to क्या है भाई, u equal to x to the power x into cos x. इसीलिए ना हम आपको बोले कि आप Part 1, Part 2, Part 3 and Part 4 video देखिए। अगर आप Part 4 वीडियो तक देख लेते हैं ना तो ये वीडियो आपको देखने की जरूरत है नहीं पड़ेंगे भाई, समझ लीजिए इतना। तो ऐसे वाला आप डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं बताओ मुझे। Part 1 Part 2 वीडियो में भी बहुत अच्छे से आपको सिखाए हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे भैया, टैग करेंगे दोनों साइड, बोथ साइड लॉग लेंगे, लॉगरिथमिक फंक्शन लगाएंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे टैकिंग लॉगरिथमिक बोथ साइड्स या फिर टैकिंग लॉग बोथ साइड। तो हम यहाँ पे लगा लिए लॉग, लॉग यू है तो यू इक्वल टू यहाँ पे क्या log x to the power जो भी क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पे लिखे जाएंगे, ओके ना। अब देखिए यहाँ पर एक आई थिंक आप ऑलरेडी Part 1 वीडियो में सीख चुके होंगे, ये सब आपको बताने की भी ज़रूरत नहीं है। इतना नहीं देखे हैं तो देखिए बहुत सारे dear student Part 1 वीडियो नहीं देखे होंगे, पता है 2 वीडियो एंड 3 हो सकता है 4 वीडियो तक नहीं देखे होंगे। हाँ तो देखिए भाई अगर नहीं देखे तो देखिए, तो सीखिए यहाँ पे log m to the power n, अगर यहाँ पे ऐसा फार्मूला आपको दिखे ना तो ये पावर जो रहेंगे वो आगे आ जाते हैं, ये वाला पावर यहाँ आ जाते हैं, आई मीन यहाँ आ जाएंगे इंटू लॉग एम आ जाएंगे। तो सी ठीक वही यहाँ पे कीजिए, ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये हमारा एन की काम कर रहे हैं, और ये जो एक्स देख रहे हैं ये हमारा एम की काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या लिखिए, यहाँ पे तो वही हो जाएंगे लॉग यू, यहाँ पर इसको आगे करेंगे I mean x into cos x, इतना ऐसे भी कर लेते हैं या नहीं भी कर सकते हैं, पैरेंथेसिस में आप नहीं भी दे सकते हैं, इंटू लॉग एम, एम का जगह क्या है, एक्स है, ठीक है, एक्स है, एम की जगह पे एन का काम कर रहा है ये वाला इतना। अब क्या करेंगे, बोथ साइड डेरिवेटिव लगाएंगे, तो लगाइए दोनों साइड डिफ्रेंशिएट।
डी ओवर डी एक्स, यहाँ पे क्या लॉग एक्स ऐसे, यहाँ पे क्या डी ओवर डी एक्स, यहाँ पे क्या x into cos x into log x, ठीक है, ऐसे यहाँ तक आप नोट कीजिए, हैव ए नोट। तो चलिए भाई, बट चलने से पहले ना Dear student jii भाई से दोस्ती कर लीजिए सब्सक्राइब करके, इससे दोस्ती हो जाएंगे भाई से, तो दोस्ती कर लीजिए। देखिए आपने यहाँ तक सीख चुके हैं भाई, अब इसके बाद क्या करेंगे पता है, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, देन इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो पहले आप डिफ्रेंशिएट करना सीखिए इसका। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, हम रब करेंगे थोड़ा सा, देखिएगा आर ओ यू जी एच, ठीक है, हम रब करेंगे यहाँ पे। आप देखिएगा डी ओवर डी एक्स मतलब क्या होता है, डेरिवेटिव होता है, एक्स के रिस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट को डिनोट करते हैं भाई। अब यहाँ पे क्या लिखते हैं, लॉग एक्स, बिकॉज हमको डिफ्रेंशिएट सीखना है किसका, लॉग यू का, ठीक है। तो लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएट आप ऑलरेडी जानते हो, तो आप क्या कहते हो, आप कह देते हो कि वन बाय एक्स, बस। कैसे कहते हो आपको पता है, लॉग एक्स का डेरिवेटिव आप वन बाय एक्स कैसे कहते हो। तो देखिए ये वाला जो एंगल रहेंगे ना, जो भी एंगल रहेंगे वो नीचे आ जाता है आंख कान मूंद के, ठीक है। अब यहाँ पे x की जगह पर अगर साइन एक्स होता तो भी यहाँ पे साइन एक्स हो जाता, अगर यहाँ पे कॉस एक्स होता तो यहाँ पे साइन एक्स हो जाता, इस और यहाँ पे कॉस एक्स होता, एक्सपोनेंट फंक्शन होता तो यहाँ पे, यानी यहाँ पे एंगल में जो भी रहेंगे उसको नीचे कर देना है, ठीक है। एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो इसके बाद तो ये जो डिफ्रेंशिएट हुआ ये किसका हुआ, ये सिर्फ लॉग का हुआ, ठीक है ना, लॉग का हुआ। लेकिन अब हम करेंगे एंगल का डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो एंगल का डिफ्रेंशिएट क्या, डिफ्रेंशिएट लगाओ डी ओवर डी एक्स, यहाँ पे ये वाला, यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यही यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो यही होता है, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे इसी रिस्पेक्ट में, या फिर आप यूँ कहो कि ये एक्स यहाँ आएंगे D x by D x cancel होकर वन ही मिलता है। अच्छा, अगर यहाँ पे देखा जाए कि डी ओवर डी एक्स अगर हम, अ, लाइक, अ, लॉग वाई, लॉग वाई ले लेते हैं, इसका डिफ्रेंशिएट कैसे करते हो, तो आप कहोगे वन बाई वाई, बिकॉज ये एंगल में वाई है तो वाई नीचे आएगा, जो भी रहेंगे वो नीचे आता है, into D over D x, ठीक। अब एंगल का करना है तो एंगल में डिफ्रेंशिएट लगा देंगे यहाँ पे वाई, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पे हम लिखेंगे लॉग यू, हमको क्या चाहिए, लॉग यू का डिफ्रेंशिएट चाहिए, ठीक है ना, इतना। तो लॉग यू का डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे, यू यहाँ पे नीचे आएगा, वन बाई यू आएगा, फिर into D by D x, यहाँ पे यही यू का डिफ्रेंशिएट करना है, तो ये वाला यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पे ये वाला हम नोट करेंगे, तो कीजिए, तो यहाँ पे क्या मिल गया भैया, यहाँ पे मिल गया वन बाई यू, ठीक है, one by u into D u over D x, या फिर आप यू कहो, यहाँ पे यू ऐसे आप समझो, ठीक है, ऐसे। इसके बाद यहाँ पर अब इसका डिफ्रेंशिएट करना है, इसका डिफ्रेंशिएट हो गया, अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखिए यहाँ पे तीन फंक्शन है, ठीक है, algebraic function, साइनेट आई मीन ट्रिगो फंक्शन, लॉगरिथमिक फंक्शन। तो जब तीन फंक्शन आप ऑलरेडी जानते हो, दो प्रोडक्ट यानी दो फंक्शन जब प्रोडक्ट में रहे, आई मीन दो फंक्शन जब मल्टीप्लाई में रहे, तो आप डिफ्रेंशिएट करने जानते हो यू इंटू भी वाला डिफ्रेंशिएट, ठीक है। बट यहाँ पे तीन गो है, एक दो तीन, तीन को मल्टीप्लाई में है, आई मीन तीनों डॉट प्रोडक्ट में है, तब क्या करेंगे, तब किसी दो को एक में लेंगे और ऐसे, आई मीन इसको ऐसे कर लेंगे, इसको यू मान लेंगे, इसको भी मान लेंगे, ठीक है, ऐसे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यू को रोक देते हैं, जैसे कि तैसे यू को रोक दिए भैया। अब डिफ्रेंशिएट करना है भी का, तो d बाई डी एक्स लगा लिए और भी यहाँ पे लिखेंगे, आई मीन यहाँ पे लॉग एक्स लिखेंगे ऐसे, फिर प्लस हो जाता है, फार्मूला में ही प्लस होता है, ठीक। अब जिसका डिफ्रेंशिएट किए थे उसको यहाँ पे रोक देंगे, डिफ्रेंशिएट किसको किए थे, लॉग एक्स को, लॉग एक्स को यहाँ पे रोक देंगे। अब जिसको रोके थे वो भैया उसका डिफ्रेंशिएट करना है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं इंटू, because यहाँ पे स्पेस मेरे में नहीं है ना, तो यहाँ पे डी ओवर डी एक्स रोके किसको थे भैया, इसको, इसको रोक दिए थे। अब इसकी का डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है, ये आप ऑलरेडी करने जानते हो। चलिए नेक्स्ट स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है कि ये तो वन बाई यू है तो वन बाई यू इसको हम लिख सकते हैं d u upon d x लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे x इंटू कॉस एक्स लिख देते हैं, x इंटू कॉस एक्स। अब आप ऑलरेडी जानते हैं लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएट अभी अभी हमने आपको बताया कि वन बाई एक्स होता है, फिर ये प्लस है तो ये प्लस, अब यहाँ पे लॉग एक्स है तो लॉग एक्स लिख दिया, इंटू है तो इंटू। अब देखिए यहाँ पर x इंटू कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएट करना, आई मीन यहाँ पे दो फंक्शन है, डॉट प्रोडक्ट में है, तो यहाँ पे फिर से फार्मूला लगाएंगे, तो लगाइए, फिर से फार्मूला लगाएंगे, तो हम यहाँ पे ऐसे कर लेते हैं ब्रैकेट, एक्स को रोक देते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं, एक्स को रोक दिया। कॉस का डिफ्रेंशिएट करना था हम डायरेक्ट यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करेंगे बिकॉज आप ऑलरेडी जानते हैं इतना, इसको ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। तो कॉस का डिफ्रेंशिएट किया माइनस साइन एक्स, फिर यहाँ पे प्लस होता है फार्मूले में। अब कॉस को हम डिफ्रेंशिएट किया तो कॉस को यहाँ पे रोक देते हैं, कॉस एक्स को रोक दिया। अब एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन ए हो गया, तो वन गुना इतना वन ए, समझ रहे हैं ना, इतने हो गया, ठीक है, आप ऑलरेडी जानते हैं भैया। हाँ, तो अब देखिए यहाँ पे ये एक्स ये एक्स कैंसिल हो रहा है बिकॉज ये डिवाइड में ये मल्टीप्लाई में कैंसिल। अब यहाँ पे वन बाई यू, यहाँ पे क्या into d u over d x, बहुत ईजी है, एक बार आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, एक बार आप प्रैक्टिस बनता है। तो ये कॉस एक्स गुना वन तो कॉस एक्स, और हाँ Part 1 से लेके Part 4 वीडियो तक आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। फिर से रिपीट किया, आपको ही बेनिफिट मिलेंगे वीडियो देखने से। हाँ, अब देखिए लॉग एक्स को इनमें से, मतलब इस ब्रैकेट आप देख रहे हैं ना, इसको ओपन करेंगे, जो भी रहे, चाहे करली ब्रैकेट रहे या पैरेंथेसिस रहे या स्क्वायर रहे, ठीक है, ओपन करेंगे, आई मीन लॉग एक्स को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए लॉग एक्स गुना एक्स इतना गुना, एक बार लिख लेते हैं, आपको हो सकता है नहीं समझ आए फिर ऐसे। अब यहाँ पे ये माइनस कर लेते हैं x into sine x, because ये माइनस साइन एक्स मल्टीप्लाई में है, फिर ये प्लस, फिर एक्स गुना ये नहीं, एक्स तो इसमें है, ये कॉस एक्स खाली हो जाएगा, कॉस एक्स ऐसे, ठीक है, बहुत ईजी है, एक बार प्रैक्टिस बनता है। One by u into d u over D x equal to cos x. आप सीख जाएंगे ना, आप फास्ट करेंगे। हाँ, तो अब इतना गुना इतना करेंगे तो यहाँ पे माइनस हो गया, बिकॉज ये माइनस है, प्लस गुना माइनस तो माइनस। अब इसको लिख लेते हैं x into sine x into ये वाला लॉग एक्स लिख देते हैं। इसको आप पहले भी लिख सकते हैं बिकॉज मल्टीप्लाई में वो आप पर डिपेंड आप कैसे लिखते हो। फिर ये प्लस है तो प्लस, प्लस गुने प्लस तो प्लस लॉग एक्स गुना कॉस एक्स, तो यहाँ पे लिख देते हैं log x into cos x. बहुत ईजी है। इसके बाद, इसके बाद देखिए तो कुछ कॉमन भी आ रहा है क्या? कॉमन नहीं आ रहा है, जो कॉमन तो इत-, इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। अब इस u को हम यहाँ कर लेते हैं, ये हो गया d u over d x, तो ये म-, डिवाइड में है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ गया u ऐसे और यहाँ पर ये ऐसे, इसको यहाँ पे नोट करेंगे cos x minus x into sine x into log x plus log x into cos x. तो हमको जो चाहिए था वो मिल गया, हमको चाहिए d u over d x चाहिए, मिल गया, बट u की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो आप क्या कीजिएगा, आप एक स्टेप यहाँ पे लिख लीजिएगा, हम यहीं पे u की वैल्यू पुट कर देते हैं। u की वैल्यू क्या था, था x, x to the power x to the power x into cos x, ठीक है। तो ये हमको d u over d x मिल गया। इक्वेशन वन आप देखिए, हमको, हम बोले थे आपको नोट करने, आप नोट किए हैं। इक्वेशन वन देखिए। तो अब हम निकालेंगे d v by d x निकालेंगे, ठीक है। इसको ध्यान में रखिएगा, इसकी वैल्यू हमें पुट करना है इक्वेशन वन में। एंड भी इक्वल टू हम यहाँ पे लेट किए थे, आप अपने नोटबुक देखिए, हम बोले थे पहले ही आपको कि आप नोट कीजिए, हम यहाँ पे मिटा दिए थे ना, हाँ, इतना, इतना को हम भी पुट किए थे, ठीक है। तो अब भी वाला हम काम करेंगे। तो अब क्या करना भैया, अब डिफ्रेंशिएट करना। तो देखिए ये तो ये डिफ्रेंशिएट आसान है, you by we कर लेंगे तो डायरेक्ट हम डिफ्रेंशिएट लगाएंगे बिकॉज इसमें लॉग की जरूरत नहीं होंगे। तो d बाय डी एक्स यहाँ पे भी, d बाय डी एक्स यहाँ पे x square plus one upon x square minus one, ठीक है, इतना की डिफ्रेंशिएट करनी है। तो ये क्या मिला भैया, ये मिल गया d v by d x, और यही हमको चाहिए। आई मीन इसका डिफ्रेंशिएट करने में जो रिजल्ट आएंगे वही हमको चाहिए, ठीक है। तो आप फार्मूला सीखिए, फार्मूला आप भूल गए, हमको पता है। D by d x equal to sorry u by v रहे, ये यू है, ये हमारा भी है, ठीक है। तो फार्मूला क्या होता है, जो भी नीचे है उसका स्क्वायर कर दो, जो भी नीचे रहे उसका स्क्वायर कर देते हैं, और यही वाला एक दो में से एक भी यहाँ पर आ जाता है, फिर इन टू होता है। तो अब इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं कि इसका अपर वाला का, तो यू डैश हम लिख देते हैं, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं d by d x u, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, आई मीन यू डैश हम लिख देते हैं, फिर माइनस होता है। अब यहाँ देखिए भी को रोके थे, लेकिन अब यहाँ पे भी को डिफ्रेंशिएट करना है, इसका डिफ्रेंशिएट किए थे तो यहाँ पे रोक दिया, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, मतलब जैसे आप डॉट प्रोडक्ट करते हो बस यहाँ पे माइनस करना है, तो वही करना है यहाँ पे।
तो नीचे क्या है, ये वाला नीचे है, इसका आंख कान मूंद के होल स्क्वायर कर दीजिए ऐसे। अब इन दो में से किसी एक को लिखिए यहाँ पे इतना, ये स्क्वायर है बट इसको यहाँ पे लिखिए इतना, ऐसा सभी में करते हैं जैसा आप देख रहे हैं भी यहाँ पे लिख दिया इन टू। अब यू डैश मतलब अपर वाला का डिफ्रेंशिएट करना, इसका डिफ्रेंशिएट करना, तो क्या हो जाएंगे, इसका डिफ्रेंशिएट, इसका डिफ्रेंशिएट क्या होंगे, टू एक्स होंगे, टू एक्स प्लस है तो प्लस वन का क्या होंगे, जीरो होंगे, फिर माइनस फार्मूले में होता है ये वाला माइनस, ये टू है, ठीक है, फिर माइनस। अब यहाँ देखिए अपर वाला का डिफ्रेंशिएट किए थे मतलब किए, लेकिन अपर वाला किस बार रोक देंगे ऐसे, आई थिंक आप ऑलरेडी जानते होंगे। फिर इसका रोके थे अपर वाला को, अब नीचे वाला का डिफ्रेंशिएट करना है तो टू एक्स माइनस जीरो, ठीक है, ऐसे। अब यहाँ पे d v by d x equal to, ये तो नीचे वही है इतना का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर माइनस वन है, अब यहाँ पे क्या मिला, इंटू टू एक्स मिला, फिर ये माइनस तो minus x square plus one, यहाँ पे क्या मिला, इंटू टू एक्स मिला। तो देखिए यहाँ पे ध्यान से two x two x common आ रहे हैं, चलो एक स्टेप लिखिए देते हैं। तो d v by d x equal to x square minus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे टू एक्स हम कॉमन ले लेते हैं, टू एक्स यहीं पे कॉमन ले लिया तो इतना बचा एक्स स्क्वायर माइनस वन, और ये माइनस तो माइनस, और इसमें ये माइनस इसमें मल्टीप्लाई होगा तो माइनस एक्स स्क्वायर माइनस गुने प्लस तो माइनस वन इतना। अब ये और ये कैंसिल हो गया ऐसे, तो कितना मिला आप देख सकते हो एंड समझ भी सकते हो कि d v by d x equal to ये तो वही हो गया भैया इतना का होल स्क्वायर, बट ये कर गया काम टू एक्स इंटू, अब ये माइनस वन माइनस वन मतलब माइनस टू ऐसे, और ये गुना में है तो अब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर और ये माइनस फोर एक्स, यही हमको मिल गया d v by d x equal to इतना मिला। अब दोनों की वैल्यू पुट करेंगे इक्वेशन वन में, तो यहाँ पे लिखिए, यहाँ पे लिखिए फ्रॉम इक्वेशन वन। इक्वेशन वन क्या है हम यहाँ पे नोट करना चाहेंगे, हाँ आपको याद दिलाना चाहेंगे। इक्वेशन वन यही है हमारा, ठीक है, यही था d y d y by d x equal to d u by d x plus d v by d x. तो इन इतना का वैल्यू और इतना का वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो वही हमारा फाइनल आंसर। तो कीजिए, तो d y by d x equal to मिल गया, हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं। देखिए तो d u by d x आप मिलाइए, इतना हम निकाल कर रखे हैं, लिख दिए, और ये प्लस है तो प्लस लिख दिया। अब इतना वैल्यू अभी अभी निकाले हैं ये वाला, तो यहाँ पे क्या होगा माइनस फोर एक्स बटे यही होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो फिर से हम कह रहे हैं भाई आपसे कि अगर भाई से दोस्ती नहीं किया तो भाई से दोस्ती कर लीजिए सब्सक्राइब करके, एंड Part 1 से लेके Part 4 वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ पे लिंक है, आप देख लीजिए, आपके लिए अच्छे होंगे।